Good evening guys, कैसे हो आप सभी? मैं हूँ आपके साथ आपकी Rutuja mam और इस वीडियो से मैं कवर करने वाली हूँ आपका महाराष्ट्र state board का स्टैंडर्ड 8 का जनरल साइंस की बुक। ठीक है, इस वीडियो से हम कौन सा टॉपिक देख रहे हैं? अपना सेकेंड लेसन, साइंस का सेकेंड लेसन। ठीक है, I hope मैं आ, आपने मेरे सभी प्रीवियस वीडियोस देखे होंगे। तो अभी हम आगे चालू करते हैं। अब हमने हमने क्या करा था लास्ट वीडियो में, हमने infectious disease Disease देखे थे, बराबर है, और हमने Dengue के स्टार्टिंग वाला कुछ पोर्शन देख लिया था। तो अभी हम उसके नेक्स्ट वाले टॉपिक्स कवर अप करेंगे गाइस। ठीक है, तो ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करेंगे बातों में, तो फटाफट चलो जल्दी से निकालो अपनी टेक्स्ट बुक और साथ में हाईलाइटर या फिर आपकी पेंसिल ले लीजिए। तो अभी हम चलते हैं सीधे टॉपिक के ऊपर। ठीक है, तो चलो निकालो जल्दी से फटाफट। तो ये देखो, हम आ गए अपने सेकंड लेसन के ऊपर। क्या नाम था अपना सेकंड लेसन का? Health and diseases. तो हमने सबसे जो प्रीवियस अपना वीडियो है सेकंड लेसन का, मतलब जो सबसे फर्स्ट वाला वीडियो है सेकंड लेसन का, उसमें हमने ये इंट्रोडक्टरी पार्ट किया था। I hope आपको याद होगा। Then हमने ये कुछ इस तरह से ये भी स्लाइड कवर अप की थी। ठीक है, I hope आपको सब याद आ रहा है। और लास्ट वाले वीडियो हमने लास्ट वाले वीडियो में infectious diseases देखे थे। ठीक है, infectious diseases में हमने क्या देखा था? Tuberculosis मतलब टीबी, then hepatitis मतलब jaundice, then dysentery, cholera and typhoid, इतने देखे थे। ठीक है, बराबर या, याद हो, I hope आपको याद होगा। उसके बाद हमने Dengue की स्टार्टिंग देख लिया था, हमने ये वाले डायग्राम वगैरह अच्छे से समझ ली थी। ठीक है गाइस, तो चलो अभी हम बढ़ते हैं अपना नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर। और हमारी नेक्स्ट स्लाइड में क्या है देखो, तो कुछ आपके लिए देखा दिया है इन्होंने, क्या है ये do you know guys. तो do you know में क्या दिया है देखो, तो चलो हम साथ में पढ़ते हैं बच्चों। ठीक है, <clears throat> तो मेरे ऊपर ध्यान दीजिए। Malaria is cause due to the female Anopheles while elephantiasis is due to female Culex. Anopheles and the Aedes grow in clean water while Culex in dirty sewage water. मतलब क्या है ये, किसका नाम है एनोफिलीज वगैरह, किसका नाम है ये? ये नाम है मॉस्क्यूटोज का। ठीक है, मॉस्क्यूटोज का नाम है। मॉस्क्यूटो मतलब मच्छर होते हैं, ठीक है, उनका नाम है। मतलब ये हमको क्या समझ में आता है ये सब पढ़ने से कि malaria जो है, ठीक है, malaria मतलब क्या होता है, उसमें आ, उसमें फीवर आता है वगैरह, ठीक है, पता होगा आपको। तो तो malaria में क्या होता है, ये malaria किसकी वजह से होता है, तो मॉस्क्यूटोज की वजह से होता है। ठीक है, और उसके मॉस्क्यूटोज का नाम क्या होता है, मतलब जो उसकी कैटेगरी आती है वो कौन सी आती है, वो आती है एनोफिलिस, ठीक है, अंडरलाइन कर लेना है ये। वाइल एलिफेंटाइटिस ये किससे होता है? Due to female Culex, Culex के वजह से, ठीक है। और Anopheles and Aedes grow in clean water, मतलब जो अच्छा वाटर है उसमें, उसमें ही होते हैं। कौन? ये एनोफिलिस नाम के मॉस्किटोज। और क्यूलेक्स किसमें होता है? डर्टी, गंदे, गंदे पानी में, सीवेज वाटर में, ठीक है। आई होप आपको ये वाला डू यू नो वाला पार्ट, इतना पार्ट समझ में आ गया होगा। So now moving to the next our topic is what, Dengue के हमने रीजंस देखे थे और प्रिवेंटिव मेजर हमने लास्ट टॉपिक में देखे थे, बराबर, ठीक है। ये वाली स्लाइड याद करो, दिस वन, ठीक है। हमने ये सिम्टम्स वगैरह देखे थे। सो, अभी हम उसके बारे में उसके आगे क्या देखने वाले हैं, Swine flu, ठीक है। Swine flu के रीजंस ऑफ इन्फेक्शन और सिम्टम्स भी देखने वाले हैं। Swine flu में उसमें भी क्या होता है, उसमें भी एक उस, उसको भी हम एक त-, एक तरह का फीवर ही बोल सकते हैं, ठीक है गाइस, ठीक है। तो उसमें क्या होता है देखो, कुछ अलग, मतलब अलग क्या होता है Dengue से अलग क्या होता है देखो, infection for, infection for swine flu occurs through pigs and humans. कैसे होता है? पिग्स, सबसे पहले Swine flu ये Disease है पिग्स का, ठीक है, पिग्स का। तो पिग्स, पिग्स में से ये किसमें आया? ह्यूमन में आया। जैसे हम बोलते हैं ना, अभी तक ऐसे हंड्रेड परसेंट श्योरिटी से तो ये डिस्कवर नहीं हुआ है, लेकिन जैसे बोलते हैं ना कि कोरोना कैसे आया, कि कोरोना चमगादड़ में से आया, ऐसे बोलते हैं ना, तो वैसे ही क्या है ये Swine flu किसमें से, पिग्स में से ह्यूमन में आया है, ठीक है। Viruses of swine flu are spread through sweat of infected persons. जो भी इन्फेक्टेड पर्सन है, मतलब जिसको भी Swine flu हुआ है, उसके स्वेट से, स्वे-, स्वेट से क्या होगा कि वो, अम, स्प्रेड हो जाएगा इन्फेक्शन, दूसरे पर्सन को भी लग सकता है। किससे? जो इन्फेक्टेड पर्सन है उसके स्वेट से, ठीक है, okay. Then similarly it is spread through secretions of nose, throat and saliva. मतलब उसके सलाइवा से, सलाइवा में, सलाइवा में भी से क्या होता है, इन्फेक्शन होता है। जैसे कि मान लो कि हमने उसका किसी भी इन्फेक्टेड पर्सन है, ठीक है, कोई मान लो कि ये एक इन्फेक्टेड पर्सन है, ठीक है, इसका नाम है ए, इसको क्या हुआ, इसको Swine flu हुआ है। अगर हमने मान लो कि इसका हमने झूठा खाना खा लिया या फिर हमने इसका झूठा वाटर पी लिया, तो मतलब उसमें क्या होगा, उसका सलाइवा ऐड होगा, तो उस-, उससे क्या हो जाएगा, हमको भी Swine flu हो सकता है। दूसरा नोज से, मतलब उसने मान लो कि हम उस, उसके बिल्कुल नज़दीक खड़े थे, ठीक है, मान लो कि ये कोई एक बी पर्सन है, ये उसके बिल्कुल नज़दीक, उसका फ्रेंड है, उसके बिल्कुल नज़दीक खड़ा था और इसने बहुत जोर से छींक ले ली, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, वो पूरे ड्रॉपलेट्स सलाइवा, सलाइवा के ड्रॉपलेट्स एनवायरनमेंट में आ जाएंगे। मतलब ये भी, B, there is high chances to get infected to the person B, मतलब क्या कि बी पर्सन भी इन्फेक्ट हो सकता है। और थ्रोट से भी, ठीक है, थ्रोट मतलब ये कि उससे हम बिल्कुल ही, अ, नज़दीक के कांटेक्ट में है तो क्या हो सकता है, ए पर्सन से Swine flu बी पर्सन को भी आ सकता है, ठीक है। Then symptoms of Swine flu, तो हम कैसे समझेंगे कि हमको Swine flu हुआ है, तो क्या हो जाएगी, डिफ़िकल्टी इन ब्रीदिंग, मतलब आपको ब्रीदिंग करने में बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी आ जाएगी, ठीक है, आप जल्दी से आप कैसे सांस नहीं ले सकोगे, ठीक है, तो आपको बहुत ही, अ, ऐसा जोर लगा के सांस लेना पड़ेगा, ठीक है। जैसे कैसे कोरोना में आपने देखे होंगे या फिर टीवी में देखा होगा, जो भी कोरोना में जो बिल्कुल ही, अ, हाई स्टेज के ऊपर, अ, जो पर्सन होता है, इन्फेक्टेड पर्सन, उसको कैसे, अ, बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्टी होती थी ब्रीदिंग लेने में, नहीं क्या, कैसे ऐसे ऐसे करते थे। I hope आपको इस, आ, इस साउंड में से समझ में आ गया होगा कि ऐसी डिफ़िकल्टी होती है ब्रीदिंग में, ठीक है, तो उस तरह की डिफ़िकल्टी भी होती है Swine flu में भी। Then sore throat, मतलब थ्रोट कैसे हो जाता है, बिल्कुल सूख जाता है, ठीक है। और क्या होता है, बॉडी पेन, बॉडी में भी इधर उधर से पूरी बॉडी में दर्द होता है, पेन होता है। तो these are the some sim-, some symptoms of Swine flu. I hope this slide is clear to you all guys. Now moving to the next slide, there are some visualization for symptoms of Swine flu, मतलब ये कुछ डायग्रामेटिकली समझा, समझाया गया है, ठीक है, ये सिर्फ आपको समझाने के लिए मैंने रखा है यहाँ पे। तो देखो कुछ है, कुछ है Swine flu के सिम्टम्स। तो लैक ऑफ एपिटाइट, मतलब भूख ज़्यादातर नहीं लगती। Then कफिंग, मतलब कफ होता है लंग्स में जमा, और उस, उसके वजह से क्या होता है, रेस्पिरेशन में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, ठीक है, अच्छे से ब्रीदिंग नहीं कर सकते, there is lot of difficulty while breathing. Then gastric मतलब नॉइजा एंड वोमिटिंग भी होती है, ठीक है। Then diarrhoea भी हो सकता है, और रनी नोज मतलब कोल्ड वगैरह होती है, ठीक है, सर्दी हो जाती है। सोर थ्रोट मतलब बिल्कुल सूख जाता है, अ, गला। Then उसके बाद fever, fever this is the, uh, सबसे बड़ा सिम्टम है फीवर, ठीक है। These are the some symptoms of Swine flu, ठीक है। I hope इस डायग्राम से आपको सिम्टम्स याद है, ठीक है बच्चों। क्या करना है, देखो इतने सारे अलग-अलग टाइप के Disease है, बराबर। अभी तक हमने बहुत ज़्यादा टाइप के Disease पढ़ लिए हैं, ठीक है, और इसके बहुत ज़्यादा अलग-अलग सिम्टम्स हैं, बराबर। और लेकिन इसमें बहुत सारे सिम्टम्स क्या है, कॉमन है, बहुत ज़्यादा सिम्टम्स क्या है हमारे, कॉमन है। कॉमन मतलब क्या, बिल्कुल एक समान है, ठीक है। ये फीवर जैसे अभी इसमें भी है, Swine flu में भी फीवर है, Dengue में भी फीवर होता है, malaria में भी फीवर होता है, ठीक है। जैसे वोमिटिंग, डायरिया में भी वोमिटिंग होता है। तो ऐसे कुछ कॉमन चीज़ें हैं। तो ये हमको क्या करना है, ये तो आपके लिए होमवर्क है गाइस। आपको क्या कर लेना है, एक ऐसी देखो एक आपकी ये जो ब्लैंक रफ रफ नहीं, ठीक है, ब्लैंक पेज लेना है, ठीक है, आपके बुक का ब्लैंक पेज। ओके, यहाँ पे मैं लिख देती हूँ ब्लैंक पेज। ब्लैंक पेज के ऊपर क्या करना है आपको, एक ऐसे कॉमन वाले सिम्टम्स लिख लेना है। जैसे अभी यहाँ पे मान लो कि हमने लिख लिया फीवर, ठीक है, क्या लिख लिया, फीवर। तो फीवर कौन से कौन से आ, कौन से कौन से Disease में होता है, ठीक है, Swine flu फ्लू में होता है, ठीक है। अभी मैं Swine flu एस एफ लिख लेती हूँ, एस एफ मतलब Swine flu, ठीक है। Then malaria में भी होता है, malaria, और किस में होता है, Dengue में भी होता है, ठीक है। ऐसे आपको लिख लेना है, ठीक है। फिर दूसरा दूसरा मान लो कि अभी फीवर ले लिया, अभी हम क्या लेंगे, अभी हम लेंगे कफ लेंगे, ठीक है, कफ। तो कफ किसमें किसमें होता है, कफ टीबी में होता है, बराबर। अभी अभी हमने देखा कि Swine flu Swine flu में भी कफ होता है, ठीक है। और जिस जिस Disease में आपको कफ लिखते हैं उस उस Disease का नाम लिखने लिख लेना है। मतलब इससे क्या हो जाएगा कि आपके Disease एंड सिम्टम्स हमने सेग्रीगेट कर लिया, मतलब कॉमन वाले Disease हमने एक ही इसमें डाल दिए, तो आपको कैसे बार बार याद नहीं करना करना पड़ेगा। नहीं तो आप क्या करोगे कि इस मान लो कि आपने कुछ इस तरह का, मान लो कि आपने लिख लिया क्या है, Swine flu है, ठीक है। Swine flu के जो भी जितने भी पाँच छः सिम्टम्स हैं आपने वो लिख लिए। Then उसके बाद Dengue, Dengue, ठीक है, इसके भी चार पांच सिम्टम्स लिख लिए। Then TB, ठीक है, टीबी के भी आपने चार पांच सिम्टम्स लिख लिए। तो आप क्या कंफ्यूज हो जाओगे कि इसमें भी क्या है, इसमें भी क्या है, इसमें भी क्या है। तो इससे इसके लिए सबसे अच्छी नोट्स बनाने की टेक्निक मैंने अभी आपको बता दी, इस टेक्निक से आपको कर लेना है अगर आप उतना पढ़ाई करते हो तो, ठीक है। तो ये this is the best idea to revise the symptoms of different different diseases, ठीक है। I hope यहाँ तक आपके लिए पूरे स्लाइड आपके क्लियर होंगी। सो, अभी आते हैं नेक्स्ट पेज के ऊपर। तो देखो गाइस यहाँ पे क्या लिखा है, पढ़ लेते हैं। Diagnosis of swine flu. Diagnosis मतलब हम कैसे पहचानते हैं, डायग्नोस कैसे करते हैं, उसको आम, कैसे पता लगाते हैं कि क्या हो, मतलब जो पैथोलॉजी लैब में क्या होता है। तो देखो, for diagnosis of the swine flu liquid from the throat of patient is sent in laboratory. Diagnose, diagnostic facilities are available in National Institute of Virology, Pune and National Institute of Communicable Diseases NICD, Delhi. तो देखो क्या होता है, जैसे हम कोरोना में पेशेंट को, पेशेंट के लिए क्या करते थे, आरटीपीसीआर या फिर एंटीजन करने के लिए ऐसे एक एक रहती थी, ठीक है, इसमें कुछ ऐसे वाइट बर्ड जैसे होता था और इसको हमारे नाक में घुसाते थे या फिर हमारे थ्रोट में से भी घुसाते थे, ठीक है। और इसमें हमारा सलाइवा लग, सलाइवा लगता है फिर इसमें, ठीक है। और फिर उसको क्या डालते हैं, उसको एक टेस्ट ट्यूब होती है, ऐसे एक टेस्ट ट्यूब होती है, उसमें ये वाला ये वाला वाइट वाला जो अपना बर्ड है जिसमें क्या लगा है, थ्रोट में से या फिर नाक में से जो सलाइवा या फिर म्यूकस लगा है वो इसके अंदर डाल देते हैं और इसके अंदर एक कुछ लिक्विड होता है, उस लिक्विड में ये डिज़ोल्व हो जाता है, बराबर। और फिर इस लिक्विड का टेस्टिंग होता है। तो बिल्कुल सेम प्रोसेस होती है Swine flu में। इसमें भी अपने थ्रोट में से, इसमें से नाक से नहीं लेते, इसमें किसमें से लेते हैं, थ्रोट में से अपना सलाइवा जमा करते हैं और उसको फिर पैथोलॉजी लैब में भेजते हैं। फिर पैथोलॉजी लैब में उसमें प्रोसेसिंग होती है अलग अलग मशीन्स में और फिर वो पता लगाते हैं कि आपको Swine flu हुआ है कि नहीं, क्योंकि ये भी क्या है, ये भी एक सेम टर्म सेम क्या है, वायरस से ही है, ठीक है, लेकिन इसका वायरस अलग होता है और कोरोना का वायरस अलग होता है, तो उसकी जो मेथड है वो सेम ही है, ठीक है। तो अभी आप तो बड़े हो गए हो, एट में हो, तो मतलब आपको कोरोना की प्रोसेसिंग सब पता है, क्योंकि आपको उसी की वजह से दो दो साल छुट्टियाँ थी, है कि नहीं। तो कोरोना की जो प्रोसेस है वही सेम ऑलमोस्ट प्रोसेस सभी वायरस में लगती है, ठीक है। सो, अभी हम पढ़ते हैं फर्स्ट, देखो ये एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा जानकारी है, क्या लिखा है इसमें, देखो first case of swine flu was reported in Mexico in 2009। तो सबसे पहले Swine flu का केस कहाँ पे मिला, जैसे हम सबको पता है कि कोरोना का फर्स्ट केस चाइना में मिला, वैसे ही और हमारे इंडिया में कहाँ पे मिला, केरला में मिला। तो वैसे ही सबसे पहले Swine flu का केस कहाँ पे मिला, मेक्सिको में, मतलब फॉरेन कंट्री में, फिर मेक्सिको में इन 2009 में। Then swine flu is caused by the virus influenza A H one N one. तो Swine flu के कोरोना, Swine flu के वायरस का नाम क्या है, इन्फ्लुएंजा एच वन एन वन, ठीक है, एच वन एन वन ये नाम है किसका, वायरस का, कौन से वायरस का, Swine flu के वायरस का, ठीक है गाइज, यहाँ तक clear. Persons who come in contact with the pigs can contact the can contract the this disease, मतलब जो भी पर्सन जो पिग्स के कांटेक्ट में आते हैं ज़्यादा, ठीक है, ठीक है, जिस भी कंट्री में ज़्यादातर पिग्स खाते हैं या फिर पिग्स पिग्स को पेट की तरह भी कोई घर पे रखते हैं या फिर कोई जो भी है, जो पर्सन ज़्यादा पिग्स के कांटेक्ट में आते हैं उनको हाई चांसेस होते हैं Swine flu होने के, ठीक है, यहाँ तक क्लियर। नाउ अभी क्या करेंगे हम, aids के बारे में पढ़ेंगे। तो aids का aids का फुल फॉर्म क्या होता है, देखो एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम, ठीक है गाइस, क्या कर लेना है, इसको अंडरलाइन कर लेना है, साथ में इसका हमने फुल फॉर्म याद कर लेना है, क्योंकि हमेशा क्या होता है पेपर में एक मार्क का क्वेश्चन हमेशा फिक्स होता है, एक मार्क का क्वेश्चन एमसीक्यू या फिर fill in the blank. Write down the full form of AIDS. तो क्या है aids का फुल फॉर्म, aids का फुल फॉर्म है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम।
ठीक है, तो इसके नाम से ही क्या समझ में आता है कि हमारी जो इम्यूनिटी सिस्टम है ये उसको क्या करता है, डिफिशियंसी आती है। मतलब हमारे इम्यूनि जो हमारे इम्यूनिटी सिस्टम है उसको ये क्या करता है, वीक कर देता है aids. ठीक है, तो चलो अभी इसके बारे में हम जानकारी लेंगे। देखो क्या है, this disease is caused by H I V, human human immunodeficiency virus. ठीक है, ये भी aids भी किससे होता है, वायरस की वजह से होता है गाइज। ठीक है, तो इसका, इसके वायरस का नाम क्या है, HIV. तो HIV का भी फुल फॉर्म हमको याद रखना है, साथ में अंडरलाइन कर लेना है बुक में। तो HIV का फुल फॉर्म क्या होता है, ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस। ठीक है, अगर आपको प्रोनाउंसिएशन में डिफिकल्टी आ रही है तो वहाँ पे पेंसिल से लिख लीजिए क्या होता है। मैं फिर से प्रोनाउंस कर रही हूँ उसको। HIV का मतलब है ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस। ठीक है, सो देखो इसमें क्या होता है, in this disease victim suffer from various diseases due to progressive weakening of natural immunity. तो देखो गाइस यहाँ पे क्या होता है, देखो मैं यहाँ पे समझाती हूँ। देखो ये कोई एक पर्सन है, ठीक है, मैं इसको ड्रॉ कर लेती हूँ। ठीक है, आपकी तरह मेरी ड्राइंग अच्छी नहीं है, समझ लो कि ये कोई पर्सन है। ठीक है, ये कोई पर्सन है, इसका नाम हम रख देते हैं कुछ भी रॉकी। ठीक है, आप में से किसी का नाम रॉकी है तो ये वो वाला रॉकी नहीं है गाइस। ठीक है, I know कि आप बहुत ही अच्छे टैलेंटेड और हेल्दी बच्चे हो। तो इसको क्या हुआ है अभी, मान लो कि इसको हुआ है aids. aids, ठीक है, aids किसकी वजह से होता है, तो aids के वायरस का नाम है HIV. ठीक है, HIV. तो अभी इसकी जो इम्यूनो सिस्टम होगी वो पूरी तरह से वीक हो गई होगी। क्या है, पूरी तरह से इसकी इम्यूनिटी, इम्यूनिटी सिस्टम पूरी तरह से वीक, मतलब ये बहुत ही ज़्यादा वीक होगा, बहुत ही ज़्यादा वीक। तो इसको क्या होगा, कोई एक पर्टिकुलर Disease नहीं हो, जैसे कि हमने पढ़ा है कि Swine flu में क्या होता है, फीवर आता है, ठीक है, बॉडी पेन होता है वगैरह। तो इसमें इसको एक ही तरह की Disease नहीं होगा, मतलब मान लो कि ये पूरी तरह से बीमारियों का भंडार समझ लो कि जैसे एनवायरनमेंट या क्लाइमेट चेंज, इसकी इम्यूनिटी तो ऑलरेडी वीक है, तो इसको अलग-अलग Disease हो जाएंगे। तो इसकी पूरी की पूरी बॉडी, बॉडी ही अंदर से पूरी तरह से वीक हो गई रहती है। ठीक है, मतलब इसको हंड्रेड, हंड्रेड्स ऑफ अलग-अलग डजन्स ऑफ बीमारी, इसको डजन्स ऑफ मतलब कुछ भी बीमारी हो सकती है क्योंकि ऑलरेडी इसकी इम्यूनिटी की सिस्टम ही वीक हो जाती है। तो मान क्या क्या होता है गाइस, तो क्या क्या पढ़ा हमने कि HIV क्या है, एक वायरस है। HIV वायरस से कौन सा Disease होता है, aids होता है, बराबर। और aids क्या करता है, पूरी की पूरी इम्यूनिटी सिस्टम ही ख़राब कर देता है, ठीक है। इसके वजह से बहुत सारी अलग-अलग टाइप के Diseases होते हैं। समझ गया यहाँ पे क्या लिखा है आपको, आई होप आपको समझ में आ गया होगा अब, अभी मैंने क्या पढ़ाया। So now moving, diagnosis of AIDS can not be confirm without a test in medical laboratory. तो क्या है, ये भी एक वायरस है, वायरस की वजह से ये बीमारी हुई है। तो हम डॉक्टर के पास जाके ऐसे नॉर्मल, नॉर्मल ऐसे बोलेंगे कि हाँ भाई ये डॉक्टर साहब मुझे ये ये हुआ है, यहाँ यहाँ पे दर्द हो रहा है, ये ऐसा हो रहा है, वैसा हो रहा है, अमका ढमका फलाना, तो ऐसे बता के नहीं, नहीं वो डायग्नोस कर सकते कि आपको aids हुआ है। तो aids कैसे पता कर सकते हैं, क्योंकि वायरस से हुआ है तो वाय-, सभी टाइप के वायरस की जांच कैसी होती है, लेबोरेटरी में जाके, पैथोलॉजी में जाके टेस्ट होती है और उसका रिजल्ट आने के बाद ही कंफर्म होता है कि आपको किस वायरस से कौन सी बीमारी हुई है, ठीक है। Then ELISA test used for the proper diagnosis. तो जैसे कि कोरोना कैसे प-, पता चलता है कि कोरोना की अलग टेस्ट होती है, ठीक है, Swine flu की अलग टेस्ट होती है, तो उसी तरह से aids के टेस्ट का नाम होता है एलिसा, ठीक है। ये नाम हमको अंडरलाइन कर लेना है, कौन से इस टेस्ट का नाम है एलिसा। एलिसा टेस्ट से क्या समझ में आता है कि आपको aids हुआ है कि नहीं हुआ है, according to the, uh, result. Then used for the proper diagnosis. Symptoms of AIDS are present are, are person specific. तो वो हर एक पर्सन में डिफरेंट डिफरेंट हो गए, स्पेसिफिक हो गए, क्योंकि अलग-अलग पर्सन होते हैं, बराबर। तो अभी देखो क्या पढ़ते हैं, ऑलवेज रिमेंबर वाले कुछ चीज़ें पढ़ लेते हैं। AIDS do not occur due to the touching of and sharing of the food with HIV infected person और by nursing the HIV patient. मतलब कि जैसे, ठीक है, ये कोई पर्सन है, कोई पर्सन मतलब मान लो कि रॉकी ही है वो पर्सन। अभी हमने लास्ट स्लाइड में पढ़ा ना कि मान लो कि हमने रॉकी को हुआ था, तो Rocky is like X Y Z, मैं जैसे हमेशा लेती हूँ ना, कोई भी पर्सन ए, कोई भी पर्सन बी, कोई भी पर्सन सी, वैसे ही अभी, अभी मैंने रॉकी लिया है। ऐसे किसी को चिढ़ाना नहीं कि हाँ भाई तेरा नाम रॉकी है तो मैम ने तेरा नाम लिया, ऐसे कुछ नहीं। ये अंदाजे कोई भी एक रॉकी नाम का पर्सन है, ठीक है, ठीक है, या फिर आप इसको ए भी, ए भी कंसिडर कर सकते हो, ठीक है। तो इसको हुआ है, तो एक कोई दूसरा पर्सन है अलग, बी पर्सन, ठीक है, तो ये बी पर्सन अगर इसके कांटेक्ट में भी आती है, मतलब कांटेक्ट में मतलब कैसे, जैसे ऊपर ऊपर से कांटेक्ट, ऊपर ऊपर से मतलब कि जैसे इसने इसका झूठा खाना खा लिया, या फिर इसने इसका झूठा पानी पी लिया, या फिर इसने इसकी अच्छे से अच्छे से क्या किया, देखभाल की, मतलब नर्सिंग की, तो इसको नहीं होगा, ठीक है। तो वैसे aids नहीं होता बिल्कुल ही। फिजिकली अगर कांटेक्ट में आते हैं, सेक्सुअली अगर कांटेक्ट में आते हैं, तो फिर देयर इज़ हाई चांसेस कि इसको भी हो सकता है। लेकिन ऐसे साथ में फ्रेंडशिप से या फिर झूठा खाना खाने से या फिर झूठा पानी पीने से नहीं होता है aids, ठीक है। यहाँ तक clear? Okay, so our behaviour with H I V infected person must be normal. तो जिसको भी HIV हुआ है तो हम हमारा उसके साथ कैसे बिहेवियर होना चाहिए, बिल्कुल ही नॉर्मल नॉर्मल बिहेवियर होना चाहिए, ठीक है। H I V was first reported in an African species of monkeys. तो कहाँ पे यह सबसे पहले पाए गए हैं HIV? तो मंकीज़ में। और कौन से मंकीज़ में? जो अफ्रीकन स्पेसिफिक अफ्रीकन स्पीसीज वाले मंकीज़ में, ठीक है। According to the National AIDS Control Program and UNAIDS, 80 to 85% HIV infections in India occur through unsafe sexual contacts. तो ज़्यादातर कैसे हुए हैं इंडिया में, ज़्यादातर कैसे होते हैं कि अनसेफ अनसेफ सेक्सुअल कॉन्टैक्ट से होते हैं। मतलब आ, कि आ, हमको पता नहीं कि किसी पर्सन को हुए कि नहीं, तो जो भी प्रिकॉशंस जो भी प्रिकॉशंस होते हैं वो प्रिकॉशंस यूज़ करके नहीं सेक्स किया जाए तो वो सेक्सुअल कॉन्टैक्ट से क्या होता है, अनसेफ सेक्सुअल कॉन्टैक्ट से ज़्यादातर इंडिया में इंडिया में aids क्या हुआ है, फैला हुआ है, ठीक है। तो वो सब प्रिकॉशंस हमको लेनी है गाइस, और हमको दूसरों को भी समझाना है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर? आई होप यहाँ तक आप सबको सब टॉपिक क्लियर हो गए होंगे। सो, ये देखो, ये क्या है, हम हमारी कुछ विजुअलाइजेशन है आपको याद रखने के लिए, ठीक है गाइस। तो ये है इन्फेक्टेड पर्सन, कोई भी आप इसको नाम दीजिए A B C D X Y Z according to that. So क्या करना है, पर्सन टू पर्सन कैसे होते हैं कि अगर अनसेफ सेक्सुअल कॉन्टैक्ट आता है इन दोनों में तो, या फिर ब्लड, हम इसके ब्लड के साथ हमारा ब्लड कांटेक्ट में आ गया तो, ठीक है। देन वाइल इसके साथ सेक्सुअल कांटेक्ट में आके प्रेग्नेंट वगैरह हुए हैं तो, या फिर जैसे उसके कुछ चीज़ें इस्तेमाल किए, जैसे कि इसी इसी के रेज़र से हमने शेविंग कर ली, ठीक है, तो उसको भी ब्लड ब्लड उससे भी कांटेक्ट में आता है। तो इन सब चीज़ों से कैसे हो सकता है इसका aids दूसरों को भी हो सकता है।
ठीक है। और क्या होता है, बाकी तो हम ऐसे हैंडशेक करने से नहीं होता, या फिर साथ में अगर फिर इसका झूठा भी खाना खा लिया या नॉर्मल फ्रेंडशिप से वगैरह नहीं होता, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। सो, क्या है इन्फेक्शन थ्रू एनिमल, अभी हम क्या करेंगे ये टॉपिक नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे गाइस, ठीक है। नहीं तो फिर ज़्यादा ही लंबा वीडियो हो जाएगा तो आप भी बोर हो जाओगे, ठीक है। तो ये स्लाइड आपको क्या करना है, समझ समझाने के लिए डाली है मैंने। Okay guys, so thank you so much, आपने आ, हमारे वीडियोस को अच्छे से देखा, लाइक किया। अगर आपको हमारी कंसेप्ट समझ में आती है तो क्या करना है, लाइक करना है, साथ में ही आप अगर हमारे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना है। और प्रीवियसली टॉपिक भी बहुत अच्छे से मैंने कवर अप किए हुए हैं, वो भी आप जाके विजिट करके हमारे चैनल पे देख सकते हो। सेपरेट हर एक टॉपिक की, हर एक हर एक सब्जेक्ट की और हर एक स्टैंडर्ड की अलग-अलग प्लेलिस्ट हमने बनाए हुए रखी है। और आपको साथ में क्या करना है, आपके फ्रेंड्स के साथ, बेस्ट फ्रेंड के साथ, कलीग्स के साथ क्या करना है, शेयर करना है हमारा वीडियो। साथ में ही press the bell icon for notification. So thank you so much guys, have a nice day, take care, stay tuned, bye bye.